नमस्कार, आप देख रहे हैं DRV NEWS. DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं मेघा खाड़े। देश भर में 24 घंटे में लगभग 2 लाख से भी ज्यादा कोरोना केसेस पाए गए हैं। इनमें से लगभग सत्तर हजार पेशेंट्स ठीक हुए हैं और 227 की मौत हो गई है। इस वक्त करीब 8 लाख कोरोना पेशेंट्स का इलाज चल रहा है। 11 दिन पहले ये आंकड़ा 1 लाख तक था। नए केसेस की बात करें तो लगातार पांचवें दिन यह आंकड़ा 1 लाख के ऊपर आ रहा है। हालांकि इसमें 12,000 की कमी देखने को मिली है। इससे पहले रविवार को लगभग 2 लाख लोग संक्रमित मिले थे। सबसे बड़ी राहत की बात यह है कि चिंताजनक बने महाराष्ट्र, दिल्ली और पश्चिम बंगाल में सोमवार को नए मामले कुछ कम हुए। इस बीच देश की राजधानी यानी दिल्ली में सभी प्राइवेट ऑफिसेस, रेस्टोरेंट और बार बंद करने का आदेश दिया गया है। ये आदेश तत्काल प्रभाव से लागू होगा। दिल्ली डिजास्टर मैनेजमेंट और अथॉरिटी की बैठक में ये फैसला लिया गया है। हालांकि लोगों को वर्क फ्रॉम होम की अनुमति दी गई है। आइए देखते हैं कोरोना के अपडेट्स क्या है। कोरोना की नेशनल टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप यानी एनटीएजीआई के चेयरमैन डॉक्टर एन के अरोरा ने मोलनुपिराविर कैप्सूल को लेकर नई जानकारी दी है। उन्होंने मंगलवार को बताया कि रिप्रोडक्टिव एज के लोगों को ये कैप्सूल नहीं दी जानी चाहिए। हालांकि गंभीर बीमारी से पीड़ित बुजुर्गों को यह दवा दी जा सकती है। कैप्सूल का गलत इस्तेमाल खतरनाक साबित हो सकता है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने मंगलवार को बताया कि दिल्ली में पिछले दिनों 22,000 कोरोना केस के साथ 24 से 25% पॉजिटिविटी रेट दर्ज की गई है। उन्होंने कहा कि राजधानी में लॉकडाउन नहीं लगाया जाएगा। सरकार कोरोना पेशेंट्स के लिए बुधवार से ऑनलाइन योग क्लास शुरू करेगी। इसके लिए होम आइसोलेशन वाले पेशेंट्स को योग क्लास की वेब लिंक भेजी जाएगी। मुंबई की बात करते हैं तो मुंबई में पिछले 24 घंटे में 120 पुलिसकर्मी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। वहीं एक पुलिसकर्मी की मौत हो गई है। हरिद्वार जिला प्रशासन ने 14 जनवरी को मकर संक्रांति पर श्रद्धालु के स्नान करने पर पाबंदी लगा दी है। हरिद्वार के डीएम विनय शंकर पांडे ने बताया कि जिले में 14 जनवरी की रात 10 बजे से 15 जनवरी सुबह 6 बजे तक नाइट कर्फ्यू लागू रहेगा। इस दौरान हर की पौड़ी इलाके में भी एंट्री बैन रहेगी। देश में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच पीएम Modi ने आज सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों की मीटिंग बुलाई है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होने वाली मीटिंग में संक्रमण रोकने को लेकर बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। हेल्थ मिनिस्ट्री के आंकड़ों के मुताबिक देश में कोविड पॉजिटिविटी रेट अब साढ़े दस प्रतिशत है।
वहीं ओमिक्रॉन केस की कुल संख्या बढ़कर लगभग साढ़े चार हज़ार हो गई है। इनमें से लगभग 1700 मरीज ठीक हो चुके हैं। इस महामारी की बढ़ती हुई रफ्तार को देखते हुए अब देखना ये है कि सरकार जनता के हित में क्या फैसला लेती है। DRV NEWS में बस अभी के लिए इतना ही। DRV NEWS चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस पे कमेंट, इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।